इंडियन एयर फोर्स भारतिय सेना का एक ऐसा अंग है जो हवाई सुरक्षा, हवाई युद्ध और हवाई चोकसी का महत्वपूर्ण काम देश के लिए करती है इंडियन एयर फोर्स प्राकर्तिक आपदा में भी हमारे देश के लोगों तक मदद पहुचाती है इंडियन एयर फोर्स की अस्थापना 8 अक्टूबर 1932 को किया गया था इंडियन एयर फोर्स को आजादी सब पहले रोयल इंडियन एयर फोर्स के नाम से जाना जाता था सेकेंड वर्ल वार के दोरान इसने महत्वपून भूमिका निभाई थी फिर बाद में इसके नाम से रोयल सब को हटा कर के वल इंडियन एयर फोर्स कर दिया गया भारतिय वाई सेना में आज लगवग एक लाग चालीस हजार सक्रिय सैनिक हैं और लगवग दो हजार एकसो तेईस एयर क्राफ्ट हैं इंडियन एयर फोर्स सेकेंड वर्ल्ड वार 1911 में भारत पाकिसान युद्ध और करगी लियुद्ध में अपनी ताकत दुनिया को दिखा चुकी है इंडियन एयर फोर्स में ऐसे ऐसे घातक विमान हैं जो युद्ध के समय दुस्मनों पर काल बनकर आकरमर कर सकते हैं जैसे जैगुआर, मीग, सुखोई, टेजस, राफेल जैसे घातक फाइटर प्लेन भारतिय वायु सेना को ससक और मजबूत बनाते हैं वायु सेना के जखीरे में एक से बढ़कर एक विमान है जो किसी भी देश को छक्के छुड़ा सकते हैं वायु सेना के जखीरे में सामीब है सुखोई 30 MKI, मिग 29, जैगुआर, मिग 21, मिराज 2000, टेजस, राफेल जैसे फाइटर प्लेन अगर बात हेलिकोप्टर की किया जाए तो MI-17 V5, MI-25, अपातिय जैसे घातक हेलिकोप्टर भातिय वायु सेना को चार चांब बगा रहे किसी भी देश की ताकत का आप लग उसकी वायु सेना की ताकत से हैं किया जा सकता है इसलिए वायु सेना को ससक्त और मजबूत बनाना बहुत ही जरूटी है इंडियान एयरफपोर्स बिस्व की चोथी सबसे बड़ी वायु सक्ती है जो भालत को मजबूत और ससक्त बनाती है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और हमारे चनल को सबक्राइब जरूरी है